हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में एक मत का निर्णय लिया गया था कि हिंदी ही भारत की राजभाषा होगी। इसी महत्वपूर्ण निर्णय के महत्व को प्रतिपादित करने तथा हिंदी को हर क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा के अनुरोध पर वर्ष उन्नीस सौ तिरपन से पूरे भारत में 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक उसी तरह हर वर्ष की तरह Naroda N V पटेल आर्ट्स and commerce college में हिंदी दिवस मनाया जाता है, जिसमें हिंदी विभाग की तरफ से कई सारे कार्यक्रम की रूपरेखा सुनिश्चित कर आयोजन होता है। 14 सितंबर को हिंदी दिवस के अवसर पर Naroda N V पटेल आर्ट्स and commerce college में हिंदी विभाग की तरफ से ड्रम्स प्रोग्राम, सांस्कृतिक प्रोग्राम, अन्य एक्टिविटी का आयोजन किया गया, जिसमें कॉलेज के प्रिंसिपल रमेश चौधरी, हिंदी विभाग के प्रोफेसर सुरेश चौधरी, जसू पटेल, करसन पटेल के साथ अन्य प्रोफेसर भी मौजूद रहे। इस दिवस पर विद्यार्थियों ने बढ़ चढ़कर भी भाग लिया और हिंदी विभाग का महत्व जाना। एक तथ्य यह भी है कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी के पुरोधा व्यौहार राजेंद्र सिंह को 50वां जन्मदिन था, जिन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए बहुत लंबा संघर्ष किया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्थापित कराने के लिए काका कालेलकर, मैथिली शरण गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सेठ गोविंद दास आदि साहित्यकारों ने साथ मिलकर व्यौहार राजेंद्र सिंह ने अथक प्रयास किए। KNN news के लिए अहमदाबाद से रविंद्र भदौरिया की रिपोर्ट।